Hello guys, this is me Vishnu Solanki and you are watching Step Up Maths. So आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास सिक्स मैथमेटिक्स की लेक्चर सीरीज़। सो यहाँ पे हम मैथ्स की पियर्सन पब्लिकेशन यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं सारे के सारे एग्जाम्पल्स जो मैं सोल्व कराऊंगा, जो मेथोडोलॉजी में यूज़ करूँगा वो पियर्सन पब्लिकेशन की यूज़ करूँगा, ठीक है। तो it will be helpful you for you. So this is our first chapter, knowingournumbers. Okay, तो अब इसके बारे में थोड़ा समझें कि नंबर्स क्या होते हैं और किस तरह से हम नंबर्स में अलग-अलग चीज़ें कर पाते हैं या नंबर्स के बारे में थोड़ा जानें। तो जब भी नंबर्स की बात आती है तो नंबर्स आप अपने डे टू डे लाइफ में बहुत सारे नंबर्स देख सकते हो। कुछ नंबर्स छोटे होते हैं, कुछ नंबर्स बड़े होते हैं। Whether number is a smaller, whether number is a larger, and how do we know number is a smaller and larger? हमें पता कैसे चलेगा कि नंबर छोटे हैं या बड़े हैं? उसके नंबर ऑफ डिजिट्स फाइंड करने के बाद। जैसे कि मैं यहाँ दो नंबर लिख रहा हूँ, two three four six five seven, और यहाँ लिख रहा हूँ four six eight nine two zero six eight. अब ये दोनों नंबर हैं। अब उसके नंबर ऑफ़ डिजिट्स आप कैलकुलेट करो। जैसे कि one two three four five six, इसके नंबर ऑफ़ डिजिट्स कितने हैं? सिक्स डिजिट है, ठीक है। अब इसके कितने हैं? One two three four five six seven eight, this is eight digit number. तो simply you can easily identify over here that this number is a larger compare to this number. ये नंबर इसके कंपैरिजन में थोड़ा बड़ा है। तो हम सीधा देख के ही हम बता सकते हैं कि कौन सा नंबर बड़ा होता है और कौन सा नंबर छोटा होता है, उसकी प्लेस वैल्यू देख के। अब कोई भी नंबर को रीड एंड राइट करने के लिए, कोई भी नंबर को रीड या राइट करने के लिए हमें दो तरह की सिस्टम यहाँ पे पढ़नी होती है। एक होती है Indian, Indian numeration system, Indian numeration system, और दूसरी होती है इंटरनेशनल न्यूमरेशन सिस्टम। तो ये दोनों ही सिस्टम हमें यहाँ पे अच्छे से पढ़नी है, जिस सिस्टम से हमें पता चलेगा कि कोई भी नंबर को कैसे अच्छे से रीड एंड राइट किया जा सकता है। चलो ठीक है, अब देखो as per Indian numeration system आपको एक बड़ा सा टेबल याद रखना है, बड़ा सा टेबल, ठीक है। ये एक टेबल है। अब टेबल में आप यहाँ जान सकते हो कि यहाँ से जो राइट हैंड साइड से जो स्टार्टिंग होती है वो होती है वन से, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore, और यहाँ पे आता है टेन करोड़। तो आप देख सकते हो कि मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ, राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड की तरफ जा रहा हूँ, और धीरे धीरे जो जो वैल्यू है, जो प्लेस वैल्यूज़ हैं, वो बढ़ती जा रही है। तो हमें इसी तरह से कुछ नंबर्स को रीड एंड राइट करना होता है। जैसे कि यहाँ के कुछ बेसिक फंडा है जो हमें यहाँ अप्लाई करना है। जैसे मैं एक नंबर लिख रहा हूँ यहाँ पे two three four six eight five eight, ठीक है, ये एक नंबर है। पहले तो इसके डिजिट्स कैलकुलेट करो, one two three four five six seven, okay, इसके डिजिट सेवन है। तो इंडियन न्यूमरेशन सिस्टम का सबसे पहला रूल क्या है कि यहाँ से राइट हैंड साइड से जस्ट आफ्टर थ्री डिजिट आपको कॉमा पुट करना है, यहाँ से जस्ट आफ्टर थ्री डिजिट आपको कॉमा पुट करना है, and then after two two digits के बाद हम कॉमास पुट करते जाएंगे। तो पहले तीन डिजिट पार्ट, उसके बाद दो डिजिट, उसके बाद यहाँ पे फ्रंट पार्ट आ गया तो यहाँ मैं नहीं करूँगा। तो रूल क्या कहता है कि यहाँ से तीन digit and then after two two digits के बाद हम कॉमास को पुट करेंगे, ठीक है। Now it's time for identifying. अब इसको आइडेंटिफाई करें कैसे? वंस, देखो मैं यहाँ से बना रहा हूँ, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh. तो ये जो टू है ये टेन लाख के अंदर आया, ये कॉमा का फ्रंट पार्ट फोर है, फोर कहाँ पे आया? तो देखो ये फोर आया आपका टेन थाउजेंड पे। तो आप इजीली इसको रीड कर पाओगे। देख सकते कि टेन लाख है तो ट्वेंटी थ्री लाख, थाउजेंड है तो forty six thousand eight hundred fifty eight. So it quite very easy, it quite very easy for you all. So now one more example, two three eight nine zero two five seven eight. चलो ये एक एग्जाम्पल है। सबसे पहला रूल, यहाँ से तीन तीन डिजिट्स, पहला तीन डिजिट, उसके बाद दो दो डिजिट्स के बाद हम कॉमास को पुट करेंगे। चलो यहाँ पे और एक ले लेते हैं। हम्म, तो ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore, ten crore and अबज। तो ये हम ना लें, ये अगर हम ना भी लें तो हमारा ये तो हो ही जाएगा, ठीक है, यहाँ तक तो हो ही जाएगा। जैसे कि थ्री, फिर टू, फिर टू, अब यहाँ टू पे तो हम करेंगे नहीं। तो अब ये कहाँ तक पहुँचता है? Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore and ten crore. Ten crore, two के ऊपर क्या आ रहा है? टेन करोड़। इसका मतलब होता है twenty three crore eighty nine lakh, twenty three crore eighty nine lakh two thousand five hundred seventy eight. तो इस तरह से हम कुछ सिस्टम को बनाते हैं, ठीक है। तो ये पूरी जो सिस्टम बनाने की जो ये मेथड है उसे हम कहते हैं इंडियन न्यूमरेशन सिस्टम। अब हम बात करते हैं इंटरनेशनल न्यूमरेशन सिस्टम की। जैसे कि अगर आप मेरी मानो, as per my choice, international numeration system is a very easy compare to Indian numeration system, क्योंकि जब बड़े-बड़े डिजिट्स आते हैं तब हमारी इंडियन न्यूमरेशन सिस्टम थोड़ी फेल हो जाती है, उसको रीड एंड राइट करने की या कॉम्प्लिकेटेड लगती है हमें। तो हम, हमें इंटरनेशनल न्यूमरेशन सिस्टम थोड़ा ईजी लगता है। तो हम यहाँ से स्टार्ट करें तो हम पढ़ेंगे वंस, Tens, hundred, thousand, ten thousand. अब यहाँ पे जब इंडियन न्यूमरेशन सिस्टम चल रही थी तब यहाँ पे हम लैख पुट कर रहे थे। यहाँ ऐसा नहीं होता है, यहाँ होता है टेन थाउजेंड के बाद आता है हंड्रेड थाउजेंड, टेन थाउजेंड के बाद आता है हंड्रेड थाउजेंड, फिर आता है यहाँ पे मिलियन, फिर आता है टेन मिलियन, फिर आता है हंड्रेड मिलियन, फिर आता है बिलियन, फिर आता है टेन बिलियन, फिर आता है हंड्रेड बिलियन, फिर आता है ट्रिलियन। तो इस तरह से ये कोई सीक्वेंस मेंटेन करता है। अब यहाँ देख सकते हो कि यहाँ पे तीन तीन के इंटरवल्स बन रहे हैं, जैसे कि ये पहले तीन इंटरवल्स हंड्रेड वाले, फिर तीसरे तीन इंटरवल थाउजेंड वाले, फिर और तीन इंटरवल्स मिलियन वाले, फिर और तीन इंटरवल्स बिलियन वाले आएंगे, फिर और तीन इंटरवल्स ट्रिलियन के होंगे। तो कोई भी नंबर में यहाँ पे कॉमास हम तीन तीन इंटरवल के बाद लगाएंगे, यानी कि two three eight nine five six seven eight nine. चलो ये एक बड़ा सा नंबर है। How many digits? One two three four five six seven eight nine, there are total nine digits. तो हम यहाँ से राइट हैंड साइड से तीन तीन डिजिट्स के बाद कॉमास लगाएंगे। तो पहले तीन डिजिट, दूसरे तीन, और ये फ्रंट पार्ट आ गया, ठीक है। अब यहाँ से कैलकुलेट करेंगे ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, फिर हंड्रेड थाउजेंड, फिर आएगा मिलियन, फिर टेन मिलियन, फिर आएगा हंड्रेड मिलियन। हंड्रेड मिलियन पे हमारा कंप्लीट हुआ तो हम कह सकते हैं कि ये टू थर्टी एट है, ये पूरा मिलियन के अंदर आता है, ये पूरा का पूरा आता है थाउजेंड के अंदर। तो हम बोलेंगे two hundred thirty two, two hundred thirty eight million nine hundred fifty six thousand seven hundred eighty nine. तो कुछ इस तरह से इसका हम रीड एंड राइट रखेंगे, ठीक है। तो ये मेथड क्वाइट इजी है compare to Indian numeration system के। तो this is our first topic. ये जो हमने हमारा पहला टॉपिक है वो हमने कंप्लीट किया, Indian numeration system and international numeration system. अब है place value and face value. अब ये दोनों चीज़ें क्या है इसके बारे में हम थोड़ा समझे, ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। Okay, place value and face value क्या होती है, ये ये डायरेक्टली हम एक एग्जाम्पल से ही समझते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ, मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ nine zero five eight four seven eight nine. तो एक बड़ा सा नंबर है। ओके, एज पर अगर इंडियन न्यूमरेशन सिस्टम देखा जाए तो हम यहाँ दो कॉमास लगा दें इंडियन न्यूमरेशन सिस्टम के अकॉर्डिंग। अगर आपको पूछा गया है कि find the place value and face value of this five, ये फाइव की आप place value and face value find करो, तो हम फाइंड करते हैं place value एंड फाइंड करते हैं फेस वैल्यू। देखो एक चीज़ अपने माइंड में क्लियर रखो, प्लेस वैल्यू मतलब क्या कि ये कौन से प्लेस पे एक्चुअली बैठा हुआ है, ये कौन से प्लेस पे बैठा हुआ है। तो यहाँ से कैलकुलेट करो, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand and lakh, मतलब ये लाख के प्लेस पे बैठा हुआ है बच्चा। सबसे पहले तो ये नंबर फाइव है तो हम यहाँ दोनों जगह फाइव लिख देंगे। अब ये कौन सी प्लेस पे बैठा हुआ है, लाख की प्लेस पे, और लाख में ज़ीरोस कितने होते हैं, तो लाख में फाइव ज़ीरोस होते हैं। कैसे पता चला, तो यहाँ से कैलकुलेट करो फाइव के बाद कितने ज़ीरोस हैं, one two three four five, five के बाद डिजिट्स फाइव है तो ज़ीरोस भी यहाँ कितने लगेंगे, फाइव, क्योंकि ये लाख की प्लेस पे है ना। तो ये जो ये जिसकी भी प्लेस पे है वो वो चीज़ को इस फाइव के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें फेस वैल्यू मिल जाएगी। तो फाइव वन ज़ा फाइव, पीछे जितने भी ज़ीरो है वो हम लगा देंगे, तो ये उस फाइव की प्लेस वैल्यू हो गई। अब फेस वैल्यू का मतलब क्या है कि जो नंबर है वही के वही उसकी फेस वैल्यू होती है। तो अगर ज़ीरो की बात है तो यहाँ ज़ीरो आएगा, एट की बात है तो यहाँ एट आएगा, फोर की बात है तो यहाँ फोर आएगा। Face value is remain as it is to the question, जैसा क्वेश्चन पूछा गया है फेस वैल्यू उसके अकॉर्डिंग सेम ही होती है। ठीक है, so now we are ending this topic. अब हम हमारा नेक्स्ट टॉपिक पकड़ रहे हैं, expanded form. So this is our next topic, expanded form. Actually expand का मीनिंग क्या है? एक्सपैंड का मीनिंग मतलब है किसी चीज़ को एक्सपैंड करना, खोलना। ठीक है, तो किस तरह से एक्सपैंड करेंगे, उसके बेसिक रूल्स क्या होते हैं, that we will study by taking example. तो एक एग्जाम्पल अपने मन से ही ले लेता हूँ, ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि यही एग्जाम्पल लेना है, आप अपने मन से ले सकते हो। ओके, इसका आपको एक्सपेंडेड फॉर्म बनाना है। पहले तो सबसे पहला रूल कैलकुलेट करो कि डिजिट्स कितने हैं। One two three four five six seven eight, there are total eight digits over here. So मैं यहाँ पे टोटल एट ब्रैकेट्स ऑर्गेनाइज करूँगा, चार पाँच छः सात आठ, मैंने यहाँ पे एट ब्रैकेट्स बना दिए। सेकंड रूल, सब ब्रैकेट के बीच में प्लस लगाओ। देखो मैं ये कोई रूल रिपीट नहीं करने वाला हूँ क्योंकि ये कोई ऑनलाइन क्लासेस नहीं है, यहाँ ये यूट्यूब चैनल है, यहाँ पे आप वापस रिवाइज करके देख सकते हो चीज़। जितना हो सके उतना मैं कम टाइम का वीडियो बनाना चाहता हूँ। पहला रूल, सारे के सारे ब्रैकेट्स उतने ही होने चाहिए जितने डिजिट्स हैं। सेकंड रूल, सब ब्रैकेट के बीच में प्लस लिख दो। थर्ड रूल, इन सारे के सारे डिजिट्स को one by one each and every brackets में पुट करो। जैसे कि उल्टे से स्टार्ट करेंगे, ये फाइव को मैं यहाँ पुट करूँगा, ये नाइन को उसके बाद, this is eight place, this is seventh place, this is sixth place, this is eighth place, this is fourth place, this is third place. Simple, सारे के सारे डिजिट्स को मैंने इस ब्रैकेट में पुट कर दिए, पीछे से स्टार्ट किया। अब यहाँ मल्टीप्लिकेशन की साइन लगा दो, अब यहाँ से उल्टे से ही स्टार्ट करना है, कुछ लोग सीधे से स्टार्ट करते हैं, ऐसा नहीं करना है, उल्टे से स्टार्ट करना है। पहले लिखो वन, फिर लिखो टेन, फिर लिखो हंड्रेड, फिर लिखो थाउजेंड, फिर लिखो टेन थाउजेंड, फिर लिखो लाख, फिर लिखो टेन लाख और फिर लिखो करोड़। तो मैंने एक्चुअली ये किया क्या, मैंने जस्ट एक्सपेंड किया है और सब ईच एंड एवरी डिजिट्स को उसकी प्लेस वैल्यू दे दी है मैंने। देखो कुछ ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, पीछे से स्टार्ट करना है यहाँ से और वन बाय वन एक एक ज़ीरो बढ़ाते जाने हैं, जैसे one, ten, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh and crore, क्योंकि ये वाला नंबर है जो उसकी प्लेस वैल्यू करोड़ में आती है, इसीलिए दिस इज़ थ्री करोड़। तो ये उसको हमने एक एक्सपेंड किया है, तो इससे हम ये चीज़ को कहते हैं एक्सपेंडेड फॉर्म। एक्सपेंडेड फॉर्म एकदम ईजी चीज़ है, रेडीमेड मार्क्स मिल जाते हैं इसके, तो प्लीज़ ज़्यादा सोचिए मत, कुछ रूल्स फॉलो कीजिए और आंसर लीजिए, that's it. Now next topic हमारा है वो है forming largest and smallest number. So अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं forming largest and smallest number. देखो अब तक जितने भी टॉपिक पढ़े वो एकदम ईजी थे, ये जो टॉपिक है वो थोड़ा कन्फ्यूजन वाला है, तो वो वही कन्फ्यूजन को हमें सॉल्व करना है, ठीक है। फॉर्मिंग लार्जेस्ट नंबर, अब हमारे पास कुछ कुछ डिजिट्स अवेलेबल है, six, five, seven, zero, two and four. इन सब में से आपको लार्जेस्ट नंबर बनाना है। लार्जेस्ट नंबर मतलब बड़े से बड़ा नंबर। बड़े से बड़ा नंबर तभी बनता है जब ये पूरे नंबर का जो पहला पार्ट हो, यानी कि यहाँ लेफ्ट मोस्ट जो डिजिट हो वो सबसे बड़ा हो और सारे के सारे डिजिट्स है वो, वो डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किए हुए हो। तो सिंपल सब सारे के सारे डिजिट्स को डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर दो तो आपका लार्जेस्ट नंबर बन जाएगा। सबसे बड़ा कौन है? सेवन। उसके बाद कौन है? सिक्स। उसके बाद कौन है? फाइव। उसके बाद कौन है? फोर। उसके बाद कौन है? Two. And then after zero. तो this is the largest possible number that we made. तो ये लार्जेस्ट पॉसिबल नंबर है। एक ही रूल क्या? एक ही रूल के डिसेंडिंग ऑर्डर आपको अच्छे से फॉलो करना है। सबसे बड़ा नंबर आगे, सबसे छोटा नंबर पीछे, सिंपल। नाउ ये फॉर्मिंग स्मॉलेस्ट नंबर, कुछ लोग मिस्टेक कर देते हैं इसमें, क्योंकि फॉर्मिंग स्मॉलेस्ट नंबर में एक रूल नहीं है, यहाँ पे दो रूल है। एक रूल ये ज़ीरो को लेकर भी आता है, क्या रूल है ये थोड़ा देखें। अब इसमें हमने क्या चीज़ देखी कि डिसेंडिंग ऑर्डर मतलब कि बड़ा आगे छोटा पीछे, तो इसमें उल्टा होगा, छोटा आगे और बड़ा पीछे, मतलब आपको कौन से में कन्वर्ट करना है नंबर्स को, असेंडिंग ऑर्डर में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो सबसे छोटा नंबर कौन सा है, तो कुछ महान लोग बोलते हैं ज़ीरो। देखो बेटा, जब भी किसी फॉर्मिंग एज पर अगर सिर्फ स्मॉलेस्ट नंबर देखा जाए तो ज़ीरो ही है, बट अगर स्मॉलेस्ट नंबर हमें अगर बनाना है तो फ्रंट उसका पहला नंबर ज़ीरो नहीं आना चाहिए, क्योंकि वो डिजिट्स नहीं होंगे। वो पहला नंबर आपके ज़ीरो को छोड़ के बाकी जितने नंबर्स हैं उसमें से सबसे छोटा नंबर कौन सा है, तो है टू।
ज़ीरो को हमेशा, अगर ज़ीरो यहाँ अवेलेबल होता है क्वेश्चन में तो ज़ीरो को हमेशा आपको सेकंड प्लेस पे रखना है, ये एक रूल है। अब असेंडिंग ऑर्डर में बनाते जाओ, इससे थोड़ा बड़ा फोर, उससे थोड़ा बड़ा फाइव, उससे थोड़ा बड़ा सिक्स, उससे थोड़ा बड़ा seven. This is, this is the smallest number as possible. तो ये स्मॉलेस्ट नंबर है जो हम बना सकते हैं इसका, ठीक है। तो कुछ रूल्स बेसिक्स थे जो मैंने आपको समझा दिए। अब इंपॉर्टेंट टॉपिक आ रहा है कंपेयरिंग नंबर्स। कंपेयरिंग नंबर का एक्चुअल मीनिंग क्या है? कंपेयरिंग नंबर का मीनिंग ये है कि किसी दो नंबर को हमें कंपेयर करके बताना है कि कौन सा नंबर बड़ा रहेगा और कौन सा नंबर छोटा रहेगा। तो which number is a larger and which number is smaller, that we have to say while comparing this. Okay, so now actually we have two numbers. मैं बुक का ही एग्जांपल ले ले रहा हूँ। ओके, और यहाँ पे भी और एक नंबर है six nine zero two one four five. और हम कैसे बता पाएंगे कि इसमें से कौन सा नंबर बड़ा है और कौन सा नंबर छोटा है? तो थोड़ा इन दोनों को ध्यान से देखो, क्या इन लोगों का फर्स्ट डिजिट मैच कर रहा है? तो ये सिक्स कंप्लीटली मैच कर रहा है ये सिक्स के साथ, मतलब यहाँ पे तो कुछ जजमेंट नहीं दिया जा सकता। नाइन भी कंप्लीट मैच कर रहा है नाइन के साथ, ज़ीरो भी मैच कर रहा है ज़ीरो के साथ, टू भी मैच कर रहा है टू के साथ, वन भी मैच कर रहा है वन के साथ। बस ये नंबर यहाँ पे प्रॉब्लम करवा दी हमने, ये नंबर ने हमें यहाँ पे प्रॉब्लम करवाई, जबकि यहाँ लिखा हुआ है फाइव और यहाँ लिखा हुआ है फोर। देखो बच्चा, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखो, नंबर्स को यहाँ से मतलब कि लेफ्ट मोस्ट पोर्शन से चेक किया जाता है कि यहाँ से लेफ्ट मोस्ट पोर्शन के पास जो डिजिट जिसके पास बड़े होते हैं, लेफ्ट पोर्शन के पास जो डिजिट जिसके पास बड़े होते हैं वो नंबर एक्चुअली बड़ा होता है। पर हमने तो लेफ्ट से साइड से चेक किया, सारे के सारे नंबर सेम आ रहे थे सिवाय फाइव को, इस फाइव को और फोर को छोड़ के। तो यहाँ फाइव बड़ा है इस फोर से, अगर ये दोनों भी सेम होते हम लास्ट डिजिट को चेक करते हैं, अगर लास्ट डिजिट भी सेम हो जाती है तो ये दोनों नंबर इक्वल हो जाते, तो कंपैरिजन पॉसिबल होती ही नहीं। पर यहाँ कंपैरिजन हो सकती है क्योंकि सेकंड लास्ट डिजिट यहाँ पे फाइव है और यहाँ पे फोर है और five is greater than four, तो हम बोल सकते हैं कि ये नंबर बड़ा है ये नंबर से, ठीक है। तो यही एक बेसिक रूल है कंपेयरिंग नंबर जानने का। और अभी आपको कुछ डाउट रहता है कंपेयरिंग नंबर को लेके तो आप मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हो WhatsApp पे। इसके बाद का जो टॉपिक आता है वो असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर। ये टॉपिक मैं आपको यहाँ पे नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि it's very easy ना। जो नंबर बड़ा होता है वो नंबर पीछे की तरफ रखते हो तो वह असेंडिंग ऑर्डर कहलाएगा, जो नंबर बड़ा होता है उसको आगे की तरफ रखते हो तो वो कहलाएगा डिसेंडिंग ऑर्डर, या बचपन में ही पढ़ चुके हो, ठीक है। बस यहाँ पे वहाँ पे डिजिट्स छोटे हुआ करते थे, यहाँ पे बड़े-बड़े डिजिट्स के नंबर्स यहाँ पे रहेंगे। ओके, कोई नंबर बड़ा रहेगा उसकी दो ही खासियत होती है, या तो उसका जो लेफ्ट मोस्ट पोर्शन है वो एकदम से बड़ा है, या तो उसके नंबर ऑफ डिजिट्स ज़्यादा हैं, तभी वो नंबर बड़ा रहता है। अब हम बात करते हैं सक्सेसर एंड प्रीडिसेसर के बारे में।
तो सक्सेसर एंड प्रीडिसेसर एक्चुअली सुनने में बहुत ज़्यादा टिपिकल लगता है, पर यह कोई टिपिकल है नहीं। सक्सेसर मतलब कि कोई आगे का नंबर, इसके बाद क्या आएगा, नेक्स्ट क्या आएगा। प्रीडिसेसर मतलब इसके एक स्टेप पहले क्या आता था। तो चलो सक्सेसर हम फाइंड करते हैं टू थ्री फोर फाइव नाइन का। अब इसका सक्सेसर क्या होगा? तो अगर इसका सक्सेसर अगर आपको जानना है तो सिंपली सक्सेसर की बात हो तो हमें नंबर वन, हमें प्लस वन करना होता है, हमें वन को ऐड करना होता है उसमें। यानी कि अगर किसी चीज़ में वन ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, उसके आगे का नंबर मिलेगा ना। और प्रीडिसेसर में यानी कि माइनस वन करना होता है, मतलब उसके एक स्टेप पीछे का नंबर मिलेगा। जैसे कि सक्सेसर मुझे इस नंबर का जानना है तो मैं क्या करूँगा, सिंपली उसमें वन को ऐड करूँगा और वन को वंस प्लेस में ऐड करना है, ना कि यहाँ पे। तो इतने स्टूपिड नहीं बनना कि आप यहाँ वन को ऐड करके आ जाओ, यहाँ वन को ऐड करना है। तो nine plus one ten, this is six. तो जो ये नंबर मुझे मिला वो सक्सेसर नंबर है किसका, ये नंबर का। ठीक है, अब बात करते हैं हम प्रीडिसेसर की। तो प्रीडिसेसर नंबर क्या होता है और किस तरह से उसको फाइंड आउट करते हैं, स्टडी करें। अब ये नंबर आप अगर आपको दिया हुआ है, हर आपको फाइंड करना है इसका प्रीडिसेसर। प्रीडिसेसर फाइंड करना है मतलब क्या करोगे, वन को यहाँ पे माइनस करोगे, और कहाँ माइनस करोगे तो वंस प्लेस पे ही, तो यहाँ कैरी लेना पड़ेगा। तो this is ten, this is eight, तो यहाँ पे आएगा nine eight four three two. तो ये नंबर जो रहेगा this is a predecessor number of this particular number. So आज के टॉपिक हमने इजीली अच्छे से कवर किए हैं, मैंने वही टॉपिक कवर करवाए हैं जो मैंने ऑनलाइन क्लासेस में आपको पढ़ाए थे। अब इसके नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 1.1। सो बने रहिए। Thank you and have a good day.